Hello everyone, welcome to Origin. I am Abhyuday Pandey, a student at nlsiu bangalore. And आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने लेके आया हूं एक ऐसा टूल जो कि आपकी reading speed को, आपके वोकेबलरी को, आपके रीडिंग comprehension को, आपके पैसेज की अंडरस्टैंडिंग को एक अलग लेवल पे इंप्रूव करेगा। यस, बहुत दिनों से मैं सर्च कर रहा था, आप सबके कमेंट्स आते थे कि भैया कोई ऐसा ऐप है क्या, कोई ऐसा वेबसाइट है क्या जिसके थ्रू आप जो बोलते रहते हो कि पैसेज को एनालाइज करना जरूरी है, आप किस तरीके का परफॉर्म कर रहे हो उसको एनालाइज करना जरूरी है, इन सब चीजों का solution I was searching. Then मैं इस वेबसाइट के थ्रू मैंने इसका ओवरव्यू लिया, मुझे पता चला इसके बारे में, एंड जैसे ही मुझे ये चीज पता चली I was like कि हाँ, this is a website which is very useful for any CLAT aspirant and ये चीज आप लोगों को जाननी जरूरी है। So here I am explaining you about the website and which is Smartread by Smartkeeda. Yes, आप जैसे ही इसका लिंक मुझे आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन पे जाके इस लिंक को आप जैसे ही ओपन करोगे आपको बस इसमें लॉग इन करना है। जैसे ही आप लॉग इन करोगे यहाँ पे आपको इस वाले पोर्शन पे Smartread का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आप आ जाना। उसके आगे की चीजें अब मैं आपको बताता हूं। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ड्रिल्स, बहुत सारे आपको टेस्ट, बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पे दिखेंगी। अब इसकी खासियत मैं आपको क्या बताता हूं। जनरली हम क्या करते हैं, एक तरीका होता है पढ़ाई करने का, एंड जब हम उस वे में, उस तरीके में अपनी स्टडी नहीं करते, पढ़ाई नहीं करते, तब हम, हम क्या है, उब जाते, हम बोर हो जाते पढ़ाई से। अब वो तरीका क्या होता है, सबसे पहले आप इजी चीज करो, then moderate चीज करो, then difficult चीज करो। जैसे ही आप डिफिकल्ट चीज को पहले कर दो या इजी से ज्यादा ओवर लेवल की चीजें आप पहले कर दो, उसी मोमेंट पे आपको लगेगा कि क्वेश्चन मुझसे नहीं बन रहा है एंड अब मुझे ये चीज की तैयारी नहीं करना चाहिए। So that's why we have to gradually keep on increasing the difficulty level, and this is how this website has been designed. सबसे पहले आपको इजी लेवल के ड्रिल्स मिलेंगे, then आपको उसी टॉपिक पे मॉडरेट लेवल के ड्रिल्स मिलेंगे, then आपको सेम टॉपिक पे टफ लेवल के ड्रिल्स मिलेंगे, then topic change. तो इससे क्या होगा, आप इजी की प्रैक्टिस करोगे। जैसे ही आपको लगे कि हाँ अब मेरा इजी लेवल स्ट्रांग हो चुका है, आप अपने परफॉर्मेंस को ट्रैक कर सकते हो। वो सारी चीजें आगे मैं आपको बताऊंगा, बट या this website has been structured in a really good way जिसके थ्रू आप एक ग्रेजुअल स्पीड में अपने परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सको एंड प्रैक्टिस कर सको एंड एनालाइज कर सको। सो, हम क्या करेंगे, आज हम एक टेस्ट देंगे इस वेबसाइट का। चलो एक ड्रिल हम ट्राई करते हैं। तो जैसे कि यहाँ काफी सारे ड्रिल्स हैं, ड्रिल्स हैं, बाकी सारे ड्रिल्स जैसे आपको लॉक्ड दिख रहे होंगे, राइट। तो लॉक क्यों है? अगर आपने पिछला वाला ड्रिल सॉल्व नहीं किया है, not only solve, अगर आपने वो रिवाइज नहीं किया है तो आप अगला वाला ड्रिल्स अटेम्प्ट नहीं कर सकते। क्लियर? तो चलो शुरू करते हैं। तो ये हमारा पहला ड्रिल है जिसमें से एक मैंने ऑलरेडी आपके ट्रायल के लिए अटेम्प्ट करके रखा था, मुझे चेक करना था वेबसाइट वर्क कैसे करता है एवरीथिंग। अब हम एक ड्रिल ट्राई करते हैं, इजी लेवल का अगेन एक ड्रिल है एंड आपको मैं एक एक प्रोसेस एक्सप्लेन करता हूं कि आखिर होता क्या क्या है। सबसे पहले हमें सामने में प्रॉपर इसका प्रोसीजर आएगा कि क्या क्या चीजें हम इस ड्रिल में करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें कुछ वर्ड्स दिए जाएंगे जिनका हमें मतलब एक्सप्लेन किया जाएगा, then उन वर्ड से रिलेटेड क्विजेस होंगे, उन क्विज के बाद हम पैसेज की प्रैक्टिस करेंगे, which is again very important thing, right. सिर्फ वोकैब हमारा इंप्रूव नहीं होगा, राइट। आपको ये डाउट आ रहा होगा कि भैया ये वेबसाइट से सिर्फ वोकैबुलरी इंप्रूव होगी क्या? नहीं, CLAT के लिए जो हम पैसेज की रीडिंग करते हैं, जो जो चीजें हमें एक पैसेज से समझनी होती है, आप पूछते हो ना कि भैया पैसेज से ये चीज गलती हो गई, ये गलत हो गया, कैसे इसको समझे, पैसेज प्रैक्टिस करने का जगह कौन सा होना चाहिए। थीमेटिक रीडिंग के बारे में कई बार मैंने आपको एक्सप्लेन किया, राइट। हर वीडियो में मैं आपको बोलता हूं कि क्लैट अगर अच्छे से क्रैक करना है तो you have to improve your thematic vocab and thematic reading. And अगर आप बहुत सारे थीम्स का पैसेज रीड करते हो आपकी स्पीड इवेंचुअली इंक्रीज हो ही जाएगी, राइट। एंड ये डाउट को भी, ये प्रॉब्लम को भी ये वेबसाइट हमारा सॉल्व कर देता है। बहुत सारे थीम्स के पैसेज यहाँ पे हमें प्रैक्टिस करने को मिलेंगे। सो, चलिए शुरू करते हैं कि कौन-कौन से वर्ड्स आज हम देखने वाले हैं। पहला वर्ड इज क्वांटिफाई। क्वांटिफाई में क्या, इसका मतलब क्या दिया गया है, when you quantify something you are putting numbers it in. मतलब एक क्वांटिफाई इज अ प्रोसेस जिसमें हम किसी चीज को नंबर्स उसके से रिलेट करते हैं। अब इसका सिनोनिम क्या होता है, appraise, gauge, assess, evaluate, measure, determine, calculate या काउंट एक्सेट्रा। एंटोनिम्स क्या होते हैं, गेस या फिर इग्नोर। दैट मींस क्वांटिफाई करना इज समथिंग रिलेटेड टू किसी चीज को एग्जैक्ट नंबर के टर्म्स में बताना। अगले हमारे टर्म्स देखते हैं, इस टाइप से हर ड्रिल में हमें चार वर्ड्स दिखेंगे, easy, moderate, difficult, easy, moderate, difficult. Clear? चलो वर्ड रेफरेंस अब ये क्या है, यहां पे पहले एक सेंटेंस दिया जाएगा हर वर्ड से रिलेटेड कि उसको किस टाइप के सेंटेंस में हम यूज कर सकते हैं, देन उसका मीनिंग समझाएगा। Integrity refers to the state of being whole, complete या unimpaired. That means something which is complete. अब इसके सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे, unity, wholeness, together, cohesion, division, disintegration, disunity. इस तरीके से हमें अगला वर्ड कौन सा है, इंक्लूसिव, यानी किसी चीज को इंक्लूड करना। टाउट का मतलब इन्होंने क्या दिया है, uh, in the context of the sentence provided, tout means to promote और प्रेज, किसी चीज को प्रमोट करना या उसको प्रेज करना। सो, इसके सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे, promote, praise, acclaim, highlight. Antonyms क्या क्या हो जाएंगे, डिनाउंस, डेप्रिशिएट, डिस्क्रेडिट, अंडरमाइन। अब एक चीज आप समझ रहे हो कि अगर आप इससे एक बार प्रैक्टिस करते हो तो सिर्फ ये चार वर्ड्स नहीं होंगे, इसके आपको रूट वर्ड्स भी पता चलेंगे। तो कर तो आप चार वर्ड प्रैक्टिस रहे हो, 10 से 15 मिनट एक प्रैक्टिस में आपको लग जाएगा, बट उस प्रैक्टिस में आप सिर्फ चार या पांच वर्ड नहीं सीख रहे हो, उस वर्ड के रिलेटेड फैमिली की सारी चीजें आपको पता चल जाएगी, राइट। ये आपको फायदा होगा। तो जैसे आप बोलते हो भैया वोकैब कैसे इंप्रूव करें, इस वेबसाइट के ड्रिल्स देना शुरू कर दो, राइट। वो जो आप एक एक न्यूज़पेपर के वर्ड छाट के उसके मीनिंग लिख रहे हो, उसको नोट डाउन कर रहे हो, that is a lengthy process. इसके थ्रू हम कर सकते हैं। Word power made easy book के बारे में आपको पता होगा, वो रूट वर्ड वाली थ्योरी को फॉलो करता है, एंड एग्जैक्ट उसी थ्योरी पे मुझे ये वेबसाइट भी डिपेंडेंट लगा कि ये एक वर्ड हमें बताया जा रहा है, देन उससे रिलेटेड उसकी पूरी फैमिली रूट के बारे में भी बताया जा रहा है। That's a very good thing. चलो तो हमने चारों वर्ड्स देख लिए, अब हम स्टार्ट करते हैं अपने क्विज को। तो वी आर रेडी, चलो शुरू करते हैं। अब पहला question is quantify has the same और almost the same meaning as measure. We are correct.
The word inclusive is related to which of the following? अब वर्ड इंक्लूसिव किस चीज से रिलेटेड है? Insist which means to demand something, या include which means to encompass और एम्ब्रेस समथिंग। तो inclusive include, again we are correct. अब यहां पे पूछा गया which of the following is an antonym of the term integrity. अब इंटेग्रिटी से रिलेटेड हमको कुछ चीज मान लिया जाए समझ नहीं आया, या मुझे इंटीग्रिटी के बारे में अच्छे से पता नहीं चला, एंटोनिम क्या होता है मुझे अच्छे से पता नहीं है और मैंने इस क्वेश्चन का आंसर गलत मार्क कर दिया। सो फॉर एग्जाम्पल मैंने इनोसेंस मार्क कर दिया। अब इससे इस वेबसाइट को पता चल जाएगा कि हाँ हमें इंटेग्रिटी वाले टर्म में थोड़ा सा प्रॉब्लम है। अब इसमें क्या होगा पता है, जब तक आप इस इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को फिर से सही नहीं करते हो ये टेस्ट आगे नहीं बढ़ेगा, राइट। वो क्वेश्चन आपको पहले एक्सप्लेन करेगा उसके बारे में कि आपका क्यों गलत हुआ, किस तरीके से वो सही हो सकता था एंड क्या उसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन है। देन सेम क्वेश्चन आपको फिर से दिया जाएगा एंड एग्जैक्ट यही चीज हमारे साथ पैसेज में भी होगी। तो आपने देखा होगा क्लैट में कई बार पैसेज रॉन्ग हो जाते हैं एंड मुझे काफी सारे डाउट्स आते हैं कि भैया पैसेज में मेरा ये गलत हो गया, मैंने इसको एनालाइज तो किया बट अब मुझे समझ नहीं आ रहा है आगे चल के फिर से मेरे से गलती होगी या नहीं होगी, क्योंकि सेम टाइप का क्वेश्चन ढूंढना is a difficult task. But अब वो टास्क डिफिकल्ट नहीं है क्योंकि वो टास्क हमें ये वेबसाइट करके देगा, राइट। तो पहले हमें ये उस चीज के बारे में एक्सप्लेन करेगा, अब उसी वर्ड से रिलेटेड अगेन हमें एक क्वेश्चन दिया जाएगा। यहां पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस इंक्रीज नहीं हुए, right. This is a very good thing. अब ये क्वेश्चन रिपीट नहीं होगा, ये अलग टाइप का क्वेश्चन होगा। For example integrity has the same meaning as judgement, paradox, kindness, wholeness. चलो इस बार हमें समझ आ गया इंटेग्रिटी क्या होता है, हमने सही कर दिया, अब हम आगे बढ़ गए। तो तेजी से मैं एक बार ये क्विज आपके लिए अटेम्प्ट कर देता हूं, फिर हम चलेंगे पैसेज वाले सेक्शन पे। देखो जैसे मैं टेस्ट को अटेम्प्ट कर रहा था बट सडनली मुझे एक इस टाइप का क्वेश्चन दिखा। अब इस क्वेश्चन की इंपॉर्टेंस क्या है पता है हमारे क्विज में या हमारे वोकैब के सेक्शन में? इंटेग्रिटी के बारे में तो हम पढ़ रहे थे बट अब इंटेग्रिटी से रिलेटेड इन्होंने रूट वर्ड के बारे में बताया। The root word integer, this is how root word theory works. अगर आप रूट वर्ड को पकड़ लिए तो vocab is nothing for you. अगर आप रूट वर्ड के साथ फ्रेंडली होने लगे तो वोकैब आपके लिए बहुत ज्यादा इजी हो जाएगी, जो चीज ये आपके लिए वेबसाइट बहुत अच्छे से हेल्प करता है। तो लेट्स सी इस टाइप के क्वेश्चन को। The root word integer has evolved into English to denote a whole number that is not a fraction. In the context of integrity it implies dash in moral character और एथिकल प्रिंसिपल्स। सो इंटीग्रिटी हमें पता है होलनेस, कंप्लीटनेस, किसी चीज को इंक्लूड करना। So here we go, this is how we can explore the term world of root words, right? चलो एक बार फिर से हम तेजी से प्रैक्टिस कर लेते हैं। So here we are done with all the questions of vocab. अब ऐसा नहीं कि वोकैबुलरी कंप्लीट हो गया, हमें ये चीज हमारा एनालाइज करके दे देगा, ये वर्ड्स आपकी गलत हुई, ये सही हुआ, ऐसा हुआ, वैसा हुआ, ऐसा नहीं। वोकैबुलरी कंप्लीट हो गया, अब उस टर्म से रिलेटेड, उस थीम से रिलेटेड हमें एक पैसेज की प्रैक्टिस करनी होगी।
पैसेज की प्रैक्टिस क्लैट के प्रिपरेशन में बहुत ज्यादा जरूरी है, आपने बार बार ये चीज देखा होगा, जो कि हम अब यहां पे ऐसे करें। This is how the whole practice culture of this website works. तो अब यहां पे हम एक वोकैब कर लिए, अब हम यहां पे करते हैं इसके थ्योरी, पैसेज की प्रैक्टिस। So let's start. इतना हमारे पास टाइम है, पैसेज रीडिंग का टाइम हमारे पास चार मिनट का होगा, क्वेश्चन आंसर करने का टाइम पांच मिनट का होगा। एंड ये चीज भी आप ट्रैक कर सकते हो। अभी हम चार मिनट और पांच मिनट में कर रहे हैं, क्लैट के हिसाब से जो पांच मिनट में पैसेज सॉल्व करना है, दो मिनट हम पैसेज रीड करने का टाइम रखेंगे, पांच मिनट हम पैसेज को सॉल्व करने का टाइम रखेंगे। तो एक बार मैं क्या करता हूं, सारे पैसेज को अच्छे से रीड करके अगेन हम क्वेश्चन के फॉर्म में चलेंगे। तो let me read the passage. तो मुझे उतना ज्यादा टाइम लगता नहीं है पैसेज का रीड करने में, मैं अपने टाइम को डिक्रीज कर देता हूं। सो लेट्स गो, चार मिनट में हम इस पैसेज को सॉल्व करने का ट्राई करते हैं। चलो शुरू करते हैं। So yeah here we go. अब जैसे ही मैं अपने टेस्ट को कंप्लीट कर लूंगा, जैसे ही सारे क्वेश्चन तेजी से हम मार्क करके आ गए, अब हम आपको एक्सप्लेन करते हैं कि कैसा हमारा इसका थ्योरी जो होगा, जो हमारा एक्सप्लेनेशन वाला पोर्शन होगा कैसा होगा। जैसे ही आप अपना पैसेज इंप्रूव कर लोगे, जैसे ही आप अपना पैसेज रीड कर लोगे, आंसर्स मार्क कर लोगे, एट टू टेन आपके पास इसके क्वेश्चंस होंगे, राइट। इस तरीके से हमारी सारी चीजें वर्क करेंगी। एंड जैसे ही आपने वो टेस्ट कंप्लीट कर लिया, अब आगे हम क्या करेंगे, सिर्फ टेस्ट देना इज नेवर सफिशिएंट। हर वीडियो में यह चीज मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि सिर्फ टेस्ट जिस दिन आप देते रहोगे आपका कोई भी काम फायदा नहीं होगा उस चीज का। जैसे ही आप उस टेस्ट के साथ एनालिसिस ऐड करोगे, आप जस्ट अलग ही लेवल पे इंप्रूवमेंट शो करोगे। तो जैसे ही हमारा प्रैक्टिस यहां पे कंप्लीट होगा, हमें एक प्रॉपर एक्सप्लेनेशन वहां पे उसका मिल जाएगा। कौन सा हमारा गलत हुआ, क्यों गलत हुआ, कैसे गलत हुआ, स्ट्रेंथ कैसा था, क्या क्या चीजें, एवरीथिंग, बाकी लोगों के रैंक कितने थे, स्कोर कितने थे, हमें अब क्या क्या चीजें इंप्रूव करनी है एंड उसको इंप्रूव कैसे करना है, उसके सोर्सेज भी हमें ये वेबसाइट प्रोवाइड करेगा। दिस इज हाउ ये सारा चीज works. So according to me, definitely you should start practicing your reading comprehension, vocab things from this website. अब ऐसा नहीं कि आपको बहुत ज्यादा देर इस वेबसाइट पे स्पेंड करना पड़ रहा है। In fact this website is for you to reduce your time, right? आप पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधे घंटे के टेस्ट लगाओ, दिन के एक दो तीन चार टेस्ट जितने आपको जरूरत है आप उतने लगाओ, देन अपना पढ़ाई को कंटिन्यू करो। This is how you can use this website. So according to me this is a really useful website. मुझे इस चीज के बारे में पता चलो तो आई थॉट आप सबको भी बताना चाहिए। इस टाइप के काफी यूजफुल चीजें मैं आपके साथ शेयर करता रहूंगा। सो इस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।